Hello and welcome to Desi Pataka मैं हूँ आराधना आपके साथ। बिग बॉस सीजन तेरह के बाद asim रियाज और Himanshi की जोड़ी यानी कि असीमांशी की जोड़ी काफी फेमस हुई और अब Himanshi ने बड़ी बात बोली है अपनी और asim की शादी को लेकर। ट्रोलर्स को भी काफी कुछ बोला है Himanshi ने। क्या Himanshi asim रियाज के साथ उनके पैसों की वजह से, उनकी पॉपुलैरिटी की वजह से हैं? Himanshi ने मुँह तोड़ जवाब दिया है। अ, Himanshi ने कहा है, अभी हम दोनों शादी के बारे में नहीं सोच रहे हैं। वर्किंग ग्राउंड्स पर हम लोगों को बहुत सारा काम मिल रहा है, राउंड द क्लॉक हम लोग काम कर रहे हैं, अमेजिंग ऑफर्स मिल रहे हैं। अ, शादी का मतलब होता है कि हम दोनों को एक दूसरे को टाइम देना पड़ेगा और हम जिस इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं, हम दोनों की इंडस्ट्री बिल्कुल अलग है और लोगों का दिमाग भी उस इंडस्ट्री का जो माइंडसेट है वो पूरी तरह से अलग है। हमारी परवरिश अलग है, हमारा रिलीजन अलग है, वो मुंबई में रहता है, सब कुछ काफ़ी अलग है वहाँ पर। और हम दोनों अभी जल्दबाजी में कोई भी डिसीजन लेकर कोई गलती नहीं करना चाहते हैं। We don't want to mess up things. Marriage यानी कि शादी एक बहुत बड़ी कमिटमेंट है और हमें शादी का डिसीजन जल्दबाजी में नहीं लेना है जिससे बाद में लोगों के लिए वो एक मजाक बन जाए। हमें प्रिपेयर है, we want to be prepare for it, हमें उसके लिए प्रिपेयर होना है और हम चाहते हैं कि वो सही समय पर हो और वो एक मैच्योर डिसीजन होगा। उसके बाद Himanshi ने ये भी बताया कि कई सारे ट्रोलर्स ये कहते हैं कि Himanshi जो हैं वो asim के साथ पैसों के लिए हैं। कहती हैं कि there were so many things said about, about me and asim, यानी कि उनके और asim के लिए काफ़ी कुछ ट्रोलर्स ने बोला। लोगों को हमारे रिश्ते की सच्चाई नहीं पता, उनको नहीं पता हम दोनों एक दूसरे के लिए कितने सपोर्टिव हैं। उनको ये भी नहीं पता कि मेरे पिछले ब्रेकअप का रीज़न क्या था। ब्रेकअप होता है तो हमेशा लड़की को क्यों ब्लेम किया जाता है? क्या मुझे अपनी ज़िंदगी को चूज करने का हक नहीं है? लोगों को लगता है मैं asim के साथ उसके पैसे और उसके फेम की वजह से हूँ, लेकिन asim के मेरी ज़िंदगी में आने से पहले क्या मेरे पास पैसा और फेम नहीं था? मैं आपको बता दूँ, Himanshi पंजाबी इंडस्ट्री का एक जाना माना नाम है और Himanshi कोई छोटी कलाकार नहीं है, Himanshi को हर कोई जानता है। वेल गाइज, आपका क्या रिएक्शन है मुझे कमेंट्स में लिखकर बताएँ। वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। Good bye.